रात के एक बजे का समय था। दो माँ बाप थे, अपनी चारपाई पर बैठे हुए थे और न जाने किस सोच विचार में डूबे हुए थे। सोच विचार कर रहे थे। उनकी सोच ये थी कि उनका जो जवान बेटा है 20 साल का, वह उसकी हत्या करने की प्लानिंग बना रहे थे। दो सगे माँ बाप जो कि अपने 20 साल के बेटे की हत्या करने की प्लानिंग कर रहे थे दोस्तों। उसके बाद क्या होता है, वह सोच ही लेते हैं और फाइनल उनका डिसीजन यही होता है कि अब अपने बेटे को इस दुनिया से विदा करना होगा। उसके बाद वह दोनों उठते हैं, खड़े होकर के हाथ में चाकू हंसिया लेते हैं और अपने बेटे के कमरे में जाते हैं। वहाँ पर 20 साल का बेटा जो कि सो रहा था और सोते हुए की गर्दन को हंसिए से काट दिया जाता है। दोस्तों, बेटे को मौत के घाट उतारने के बाद अब वह उसके शरीर के टुकड़े करते हैं। एक एक पार्ट को अलग करने के बाद उसकी उंगलियां भी कट जाती हैं और पूरे घर में खून फैल जाता है। उसके बाद उस लाश को वह अपने घर के पीछे खेतों में दफन कर देते हैं। दरअसल दोस्तों, यह घटना क्या है और क्यों एक माँ बाप ने अपने बेटे की इतनी निर्मम तरीके से हत्या कर दी थी, पूरी जानकारी यहाँ पर लेने वाले हैं। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। नमस्कार, मैं हूं सुदेश कुमार और तिरछी बात चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, यह घटना chhatisgarh का कांकेर जिला पड़ता है और कांकेर जिला के अंदर गोंडाहूर थाने के अंतर्गत एक गांव आता है जिसका नाम है पीवी गांव। पीवी गांव के अंदर यह घटना घटती है। पीवी गांव के अंदर 15 अगस्त की मॉर्निंग में, यानी कि सुबह सुबह, गांव के बच्चे, बूढ़े, बुजुर्ग कुछ स्कूलों में जाते हैं 15 अगस्त का वो मनाने के लिए फंक्शन, और देश के अंदर एक तरह से अलग ही लहर होती है उस दिन। तो गांव के कुछ लोग सड़क से गुजर रहे थे। सड़क इन दोनों माँ-बाप के घर के पास से गुजरती थी। तभी गांव के कुछ लोगों को एक जगह नई-नई मिट्टी खुदी हुई दिखाई देती है। तो वहाँ पर वे रुकते हैं तो देखते हैं वहाँ पर उंगलियाँ पड़ी हुई थी किसी इंसान की, और उंगलियों के पास में ये कड़ा पड़ा हुआ था। अब यह बात पूरे गांव में फैल जाती है कि भाई सड़क के किनारे खेतों के अंदर एक इंसान की उंगलियां पड़ी हुई हैं और उसका कड़ा भी वहीं पर पड़ा हुआ है और मट्टी ताज़ा ताज़ा है, यानी कि मट्टी के अंदर हो सकता है उसका बाकी का शरीर दफनाया गया हो। अब पूरे गांव के लोग वहां पर इकट्ठे हो जाते हैं और यह जो दो माँ-बाप थे जिनके बारे में मैंने स्टार्टिंग में चर्चा की, वह भी वहां पर पहुंच जाते हैं। तो उस कड़े को लेकर के माँ जोर-जोर से रोने लगती है कि यह कड़े, कड़ा तो मेरे बेटे का है, बेटा जिसका नाम अभयशील है। अब माँ-बाप रो रहे थे, गांव वाले इकट्ठे थे, पुलिस के पास फ़ोन किया जाता है। पुलिस वहां पर ऐन मौके पर आ जाती है। आकर के वह पूछती है कि आखिर मामला क्या हुआ, तो गांव वाले पुलिस वालों को उस खेत की तरफ इशारा करते हैं। तो पुलिस वहां पर जब खड़ी होती है तो देखती है वहां पर ताज़ा मिट्टी खोदी गई थी और मिट्टी के पास में इंसान की उंगलियां कटी हुई पड़ी थी और एक, और एक कड़ा था, उस कड़े को लेकर एक, अ, औरत वहां पर रो रही थी।
अब पुलिस वाले समझ जाते हैं कि इस मिट्टी के ढेर के अंदर ज़रूर कोई ना कोई लाश है। उस औरत से पुलिस पूछती है कि तुम क्यों रो रही हो, तो औरत बताती है कि यह कड़ा मेरे बेटे का है और मैं हो ना हो मेरा बेटा ही मरा हुआ पड़ा है। अब पुलिस लाश को खोदती है तो उसके अंदर पुलिस देखती है कि लाश के कई टुकड़े किए गए थे और उसको वहाँ पर दफन किया गया था। पुलिस लाश को निकालती है और उसको पोस्टमार्टम के लिए भेज देती है। उसके बाद पुलिस माँ बाप से पूछती है कि आखिर क्या हुआ, तो माँ बाप कहते हैं कि रात को एक बजे इसके फ़ोन पर फ़ोन आया था किसी का और ये हमसे कहकर निकला था कि मम्मी पापा मैं अभी आ रहा हूँ, और उसके बाद ये आया ही नहीं और सुबह इसकी लाश मिली। अब पुलिस वाले माँ बाप से ज़्यादा पूछताछ नहीं कर सकते थे, गांव वालों से पूछते हैं, लेकिन गांव वाले उस लड़के के बारे में नेगेटिव ही बात बताते हैं, ज़्यादा अच्छी बातें नहीं बताते हैं, लेकिन पुलिस वाले फिर भी तलाश कर रहे होते हैं। दरअसल दोस्तों यह परिवार जिसके अंदर के अंदर प्लासील जो कि इस परिवार का मुखिया है, जिसकी उम्र 40 साल है, प्लासील की पत्नी जिसका नाम रंजीता है जो कि 38 साल की है, इन दोनों का एक बेटा है जिसका नाम अभयशील है जो कि 20 साल का है। अभयशील जो कि नागपुर में हल्दीराम की नमकीन की फैक्ट्री में दो हफ्ते पहले ही जाकर लगा है और वहीं पर काम किया करता था, लेकिन अभी वह गांव में आया हुआ था। अब यहाँ पर पुलिस पूछताछ करती है तो माँ बाप ने जैसे बताया था कि रात को एक बजे उसके फ़ोन पर फ़ोन आया था और उसके बाद वह किसी से मिलने गया और फिर वह वापस लौटा ही नहीं। पुलिस वाले कॉल डिटेल्स वगैरह चेक करते हैं, लोकेशन चेक करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर पुलिस को पता चलता है कि उस लड़के के पास शाम के सात बजे के बाद कोई फ़ोन आया ही नहीं था। तो वह सोचते हैं कि माँ बाप ने फिर झूठ क्यों बोला, ज़रूर कुछ ना कुछ दाल में काला है। उसके बाद पुलिस वाले उस माँ बाप के घर पर जाते हैं तो वहाँ पर गौर से जब देखते हैं तो घर के अंदर कुछ खून की बूंदें पड़ी हुई थी। हालांकि माँ बाप ने सारे घर को फर्श को धो दिया था, लेकिन फिर भी खून की कुछ बूंदें वहाँ पर जमी हुई पड़ी थी। अब यह देखकर पुलिस सारा मामला समझ जाती है कि बात बाहर की नहीं है, बात तो घर के अंदर की है। माँ बाप को उठाया जाता है, उनसे सख्ती से पूछताछ की जाती है तो अब यहाँ पर पूरा मामला खुलकर आता है। माँ बाप कहते हैं कि हमारा बेटा नशेड़ी बन चुका था, वह शराब और सलोचन और ड्रग्स वगैरह और सूखे नशे वह करने लगा था। दोस्तों उसके बाद वह बताते हैं कि अब उसका ये हाल हो गया था, घर के अंदर से सारी चीज़ों को चुरा करके वह उनसे नशा कर लिया करता था और वह जब हम उससे कुछ कहा करते थे तो हमारे ऊपर भी पिटाई लगाया करता था। 20 साल का लड़का अपने माँ बाप को पीटने लगता है। गांव के अंदर किसी का कोई सामान पड़ा मिल जाता उसको चोरी कर लिया करता। कई बार तो कई घरों में भी उसने पैसों की भी चोरी की, किसी का अनाज की चोरी कर लिया करता, किसी के घर में कबाड़ पड़ा रहा करता उसको चोरी कर लिया था और उसकी जगह सूखे नशे किया करता था। दोस्तों गांव के जितने भी लोग थे वो यही कहते थे कि यार इससे तो यह आदमी, यह लड़का मर जाए तो अच्छा है, इसके माँ बाप कितने सीधे साधे हैं, उनके माथे पर एक कलंक लगाता है। अब एक दिन क्या होता है, अभी की बात है, माँ बाप परेशान हो चुके। माँ बाप से जब कोई गांव वाला शिकायत करता है कि तुम्हारे लड़के ने ये कर दिया, तो वह अपने लड़के को जब पूछते तो वह उल्टा उन्हें ही पीट दिया करता कि मैंने कुछ नहीं किया। इस तरह का माहौल चल रहा था, रात दिन नशे में चूर रहा करता था। अब जो माँ बाप होते हैं उसको नागपुर में हल्दीराम की नमकीन वाली फैक्ट्री में काम के लिए भेजते हैं। वह सोचते हैं कि शायद ये सुधर जाए। वह वहाँ पर काम के लिए जाता तो है, लेकिन वहाँ भी पैसे वगैरह उधार लेकर के नशे करने के बाद वह वापस दो हफ्ते में गांव में आ जाता है। माँ बाप को बड़ा चुभता है कि यह तो कहीं काम भी नहीं करेगा, आखिर इसका हम करेंगे क्या। उसके बाद क्या होता है दोस्तों, दो दिन गुजरने के बाद वह गांव में से किसी के घर में से एक साइकिल चुरा लेता है और उसको बेचने के बाद उसकी नशा कर जाता है। अब यह बात माँ बाप के पास पहुंचती है, क्योंकि किसी ने उसको साइकिल चुराते हुए देख लिया था। तो माँ बाप उससे कहते हैं कि तू ऐसा काम कब तक करता रहेगा, पूरे गांव में हमारी थूथू करवा दी है तूने। दोस्तों उसके बाद वह जो बेटा होता अपने माँ बाप को ही पीट देता है डंडे से, और पीटने के बाद अब शाम हो जाती है और वह नशे में धुत होकर अपने कमरे में सो जाता है। अब माँ बाप जो कि जिनकी आंखों से आंसू रुकने का नाम नहीं ले रहे थे, और अब वह एक डिसीजन लेते हैं, फैसला बनाते हैं रात को कि अब हमें अपने बेटे को इससे तो अच्छा मार मार ही डालें तो अच्छा है, पूरे गांव में बेइज्जती करवा रखी है। तो वह प्लानिंग बना करके अपने सोते हुए बेटे को मार करके टुकड़े करके घर के पिछवाड़े खेतों में दफन कर देते हैं। लेकिन कुछ उंगलियां बाहर पड़ी रह गई थी अंधेरे में, और फिर गांव वालों को पता लगता है और फिर यहाँ पर मामला खुल जाता है। दोस्तों जैसे ही यह मामला खुलता है तो गांव के भी कुछ लोग ऐसे थे जो माँ बाप का पक्ष ले रहे थे कि इन माँ बाप ने जो भी किया सही किया। कुछ लोग ऐसे भी थे कि भाई कानून करता अपने हिसाब से, या फिर ऐसे मारने की क्या ज़रूरत थी माँ बाप को। अब इस तरह से यहाँ पर पक्ष दो तो होते ही हैं दोस्तों हर जगह पर, लेकिन कुछ लोग यही कह रहे थे कि माँ बाप को उसने बहुत ज़्यादा परेशान कर रखा था और इन्होंने जो किया सही किया, उससे पीछा छूट गया। अब यह कुछ ज़िंदगी अपनी जेल में काटेंगे बेशक, लेकिन फिर भी अच्छा ही किया। तो आप यहाँ पर क्या कहना चाहोगे दोस्तों? कई बार जब औलाद माँ बाप के कंट्रोल से बाहर हो जाती है तो बड़ी बदनामी होती है, क्योंकि वह अपनी मन मर्जी के काम करता है और इतनी बुद्धि होती नहीं है 20 से 25 साल के लड़के में या लड़की में कि क्या करना चाहिए समाज में क्या नहीं, और वह जो उसके मन में आता वो करता जाता है। लोगों से उल्टा सीधा बोलना या फिर चोरी चकारी करना, किसी और बात में पड़ जाना, न जाने क्या क्या वह काम करता है, उसको ये पता नहीं होता है कि समाज में हमें जीवन भर रहता हो रहना होता है। तो दोस्तों कभी भी ऐसे चक्करों में ना पड़ें, माँ बाप का सहारा बने, ना कि माँ बाप के लिए रुकावट बने, उनके सहारे की लाठी बने। दोस्तों कई बार कुछ बच्चे इन चक्करों में पड़ जाते हैं, लेकिन सुधरा भी जा सकता है, इस बात को भी ध्यान में रख लेना चाहिए। सुधरा भी जा सकता है, ज़िंदगी को दोबारा पटरी पर भी लाया जा सकता है। कुछ लोग कहते हैं कि अब तो हम ऐसी जगह पे पड़ गए, अब वापस ज़िंदगी में वापसी नहीं होगी। हो सकती है, हो जाती है, ये कोई झूठ नहीं है, यह सच है, लेकिन हिम्मत की ज़रूरत होती है, आप वापसी भी कर सकते हो। दोस्तों आप जो भी कुछ कहना चाहते हैं अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, और अगला प्रोग्राम जल्दी फिर से लेकर आऊँगा किसी सच्ची घटना के ऊपर। तब तक आप खुश रहें, सावधान रहें और ऐसी वैसी चीज़ों से दूर रहें, माँ बाप का सहारा बने, अपने जीवन को आगे तरक्की की ओर ले जाएं, ना कि गड्ढे की तरफ धकेलें। जय हिंद, जय भारत।